हेलो स्टूडेंट्स, हम Exampur कलम से क्रांति, मैं प्रीति आपका अपने परिवार Exampur में स्वागत करती हूँ। तो आज के सेशन में मैं आपको बताने वाली हूँ, आज मतलब 16 नवंबर की फर्स्ट सेकंड थर्ड Shift में कैसा रहा COMPUTER का लेवल, क्या COMPUTER के किसी और प्रकार के क्वेश्चंस पूछे गए, कौन सा पोर्शन ज्यादा पूछा गया, कौन सा कम, और क्वेश्चंस लगभग जो मेमोरी बेस्ड मिले हैं वो किस किस प्रकार के थे। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपने COMPUTER के सेशन में। सबसे पहले मैं बात कर लेती हूँ नंबर ऑफ क्वेश्चंस किस टॉपिक से आ रहे हैं। COMPUTER के टोटल 10 क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं, जिसमें अगेन 5 से 6 क्वेश्चन एमएस ऑफिस से आ रहे हैं, 2 से 3 क्वेश्चन एमएस वर्ड से पूछे जा रहे हैं, 2 से 3 क्वेश्चन एमएस एक्सेल से पूछे जा रहे हैं। इंटरनेट और नेटवर्किंग से एक क्वेश्चन आपका देखने को मिल रहा है, चाहे वो प्रोटोकॉल से हो, ओएसआई लेयर से हो, पोर्ट से हो। ईमेल से एक क्वेश्चन मिल रहा है, सीसी बीसीसी बचा है, डेफिनेटली आगे मिलेगा देखने को। फंडामेंटल या जनरेशन से एक क्वेश्चन देखने को मिल रहा है, और बाकी बचा हुआ एक क्वेश्चन या तो वो मेमोरी से डाल देते हैं, हार्डवेयर से, सॉफ्टवेयर से, ऑनलाइन शॉपिंग कहीं से भी, है ना। तो बाकी बचे हुए COMPUTER के पोर्शन से वो एक क्वेश्चन दे रहे हैं। तो कुल मिलाकर ये एनालिसिस होता है आपका COMPUTER का। अब बच्चों के, स्टूडेंट्स के मेमोरी बेस्ड पर कौन कौन से क्वेश्चंस हैं जो यहाँ पर आज की Shift में पूछे गए। तो पहली बात, ईमेल में लॉगिन कैसे करते हैं। तो पहले आपको अपनी यूजर आईडी बनानी पड़ती है। यूजर आईडी बनाने के बाद आपको पासवर्ड क्रिएट करना पड़ता है, तब आप उसमें लॉगिन कर पाते हो। ईमेल में लॉगिन करने को क्या कहा जाता है? ऑथेंटिक, ऑथेंटिकेशन कहा जाता है। जब आप किसी भी वेबसाइट पर अपना पासवर्ड डालते हैं, यूजर आईडी डालते हैं, उसको ऑथेंटिकेशन कहते हैं। आधिकारिक तौर पर आप उस पर काम कर रहे हो, ठीक है। एक होता है साइन इन। साइन इन होता है या साइन अप होता है जब आप पहली बार अपना कोई अकाउंट बनाते हो, और जब एक बार बना लिया है, केवल डाल के चलाना है, तो लॉग इन कहा जाता है। एडिटिंग ग्रुप के अंदर कौन कौन सा ऑप्शन आता है, ये मैंने बताया भी था आपको सुबह। जो मेन्यू बार होता है उसके अंदर एक होम टैब होता है। होम टैब के अंदर आता है आपका एडिटिंग ग्रुप, और एडिटिंग ग्रुप के अंदर आता है आपका रिप्लेस करना, सेलेक्ट करना, ये सारे ऑप्शन। अगर मैं आपको यहाँ पर दिखाने की कोशिश करती हूँ तो यहाँ पर देखिए कहाँ गया हमारे पास वर्ड, ये रहा। एमएस वर्ड में ब्लैंक खोलो, जो पहले से बने हुए डिजाइन है उनको टेम्पलेट कहा जाता है। ब्लैंक ओपन किया, आप यहाँ पर जाओगे होम टैब में, आपको सबसे लास्ट में एडिटिंग ग्रुप मिलेगा। फाइंड, रिप्लेस, सेलेक्ट, ये तीन ऑप्शन एडिटिंग ग्रुप में दिखाई देते हैं। कौन कौन से? फाइंड, रिप्लेस, सेलेक्ट, ये तीन ऑप्शन एडिटिंग ग्रुप में दिखाई देते हैं होम टैब के।
ओपन की शॉर्टकट की क्या होती है? तो फ़ाइल को ओपन करने की कंट्रोल के साथ ओ शॉर्टकट की का यूज़ किया जाता है। ओपन करना है किसी को तो ये फ़ाइल वाले टैब में इस्तेमाल किया जाएगा। सेव एज करने की शॉर्टकट की F12 होती है F12 ठीक है? सेव एज किसी फ़ाइल को दोबारा से सेव करना है दूसरे नाम से तो F12 का यूज़ किया जाता है। सेव एज वाला ऑप्शन भी आपको फ़ाइल वाले टैब में ही देखने को मिलता है। पूरे कॉलम को सेलेक्ट कर रहा है या एंटायर कॉलम को हाईलाइट करना है तो पूरे कॉलम को सेलेक्ट या हाईलाइट करने के लिए सी से कंट्रोल सी से कॉलम कंट्रोल के साथ स्पेस बार का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है? आगे आ जाओ। और पूछता है आपसे हेडर फुटर वाला ऑप्शन कहाँ होता है? तो हेडर फुटर वाला ऑप्शन इंसर्ट में दिया जाता है। इंसर्ट के हेडर और फुटर वाले कॉलम में दिया जाता है। हेडर सभी पेज के बाय डिफ़ॉल्ट सभी पेज के ऊपर लगता है, फुटर सभी पेज के नीचे लगता है। ये पूछा, आगे पूछ सकता है एंड नोट और फुट नोट। तो फुट नोट और एंड नोट रेफरेंस वाले ऑप्शन में देखने को मिलते हैं। अब आता है पेस्ट स्पेशल की शॉर्टकट की क्या है जो पूछी गई है। एक पूछी गई है, हो सकता है आपकी Shift में कुछ और पूछ ली जाए। एक होती है alt E S paste special की शॉर्टकट की एक ये भी होती है और एक होती है कंट्रोल के साथ ऑल्ट के साथ एस। तो अगर आप स्पेशल पेस्ट करना चाहते हो तो इन दोनों ही शॉर्टकट की का यूज़ कर सकते हो। ई कर, ई की जगह वी कर लेना भाई, स्पेशल पेस्ट बोल रहा है ना, तो कंट्रोल के साथ वी पेस्ट के लिए होती है, स्पेशल पेस्ट के लिए कंट्रोल ऑल्ट we का यूज़ किया जाता है। ये वाली भी सही है और ऑल्ट एस भी सही है, देखना है ऑप्शन में क्या दे रखा है। ऑनलाइन शॉपिंग, ऑनलाइन शॉपिंग कहलाती है बी टू सी सर्विस, मतलब बिज़नेस टू कंज्यूमर। जब किसी चीज़ को व्यापारी के द्वारा कस्टमर को बेचा जाता है, ग्राहक को, तो वो ऑनलाइन शॉपिंग के अंदर आ जाएगा। ऑनलाइन शॉपिंग की अगर मैं बात करती हूँ तो ये इंटरनेट के पीओएस पे काम करती है। पीओएस की फुल फॉर्म होती है point on sale. Online shopping, ध्यान रखना ये सारी चीजें है ना, तो ऑनलाइन शॉपिंग आप करते हो, पीओएस पे काम करती है, ये बी टू सी सर्विस के अंदर कहलाती है, बिज़नेस में से कंज्यूमर तक डायरेक्ट कनेक्शन हो रहा है। रो को हाइड करने के लिए कंट्रोल के साथ नाइन का इस्तेमाल करते हैं। नो रो, नो रो, ना रो पुष्पा ना रो। तो रो पूछ लिया है, हो सकता है पूछ सकता है आगे आने वाली शिफ्टों में कॉलम को छुपाने के लिए, हाइड करने के लिए कौन सी शॉर्टकट की यूज करते हैं, तो कॉलम के लिए कंट्रोल के साथ जीरो आ जाएगी, रो के लिए नाइन आ जाएगी। फॉन्ट का कलर किसमें इस्तेमाल किया जाता है, कौन से टैब में कौन से टैब में फॉन्ट का कलर होता है? तो फॉन्ट का साइज़, फॉन्ट का फेस, फॉन्ट का कलर, ये हमें होम टैब के फॉन्ट वाले सेक्शन में दिखाई देता है। तो होम टैब के फॉन्ट में हमें ये सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। तो ये लगभग कुछ क्वेश्चंस थे जो आपके आज के एग्ज़ाम में इसी के आसपास के पूछे गए थे। तो ध्यान रखना, इससे मिलती जुलती चीज़ों को आप लोग एक बार देख लीजिएगा जिनका कल सुबह सुबह है। बाकी इन सभी क्वेश्चन पर आधारित 16 नवंबर की तीनों Shift पर आधारित मैं आपके लिए लेकर आती हूँ डेली सुबह 11 बजे क्लास। सुबह 11 बजे वाली क्लास में कल जो सुबह 11 बजे क्लास होगी 17 नवंबर में, उसमें मैं आपको 16 नवंबर क्वेश्चन पर या 16 नवंबर की तीनों Shift पर आधारित आपके लिए मॉक टेस्ट लेकर आऊँगी, मतलब मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस लेकर आऊँगी। थोड़ा सा लेवल बढ़ा दूँगी मैं, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है अब आने वाली शिफ्टों में आपको थोड़ा लेवल बढ़ता हुआ दिखाई देगा। क्लियर? तो all the very very best. Expected questions की प्रैक्टिस करने के लिए लगभग 30 से 40 क्वेश्चन को करने के लिए मिलिए मेरे साथ कल सुबह 11 बजे COMPUTER के सेक्शन में। ठीक है जी, आ जाइएगा। तो ये पूरा पैटर्न रहा आपका आज का COMPUTER का। मिलते हैं बच्चा फिर हम लोग कल अपनी क्लास में ठीक है ग्यारह बजे। जिन भी लोगों का आने वाले दिनों में पेपर है, ऑल द वेरी बेस्ट. अच्छे से आप लोग पेपर को सॉल्व करिएगा, बहुत अच्छे से तैयारी करिए, रिजल्ट भी बहुत अच्छा आएगा। अगर आप में से कोई बच्चा गया था पेपर देने के लिए, कुछ क्वेश्चन हो जो आप शेयर करना चाहते हो तो नीचे ऑफलाइन कमेंट करके जरूर लिख दीजिएगा। मिलते हैं अपनी क्लासेस में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।